हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल next nine life. एक ऐसी जोड़ी जो इन दिनों काफ़ी चर्चाओं में चल रही है। जी हाँ, टीनेजर्स की बात करें तो उन्हें ये जोड़ी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रही है। हम यहाँ बात कर रहे हैं varun sood और divya agarwal के बारे में। ऐसे शो में हुई इनकी खास मुलाकात जो है बहुत ही पसंद की जा रही है। साथ ही साथ एस ऑफ स्पेस में जिस तरीके की बॉन्डिंग दिखाई जा रही है दिव्या और वरुण की, कहीं ना कहीं इस शो के लिए एक कह सकते हैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट बन चुका है कि लोग जो है varun sood और divya agarwal को देखने के लिए इस शो को फॉलो कर रहे हैं। तो वही बता दें आप सभी को कि दो और ऐसे लोग हैं जिनके साथ हम कह सकते हैं varun sood को आज जोड़ने वाले हैं, यूं कहें कंपेयर करने वाले हैं। आज हम बात करने वाले हैं Benafsha Soonawalla, chetna pande और divya agarwal के बारे में। तीनों में से कौन है बेस्ट varun sood के लिए, किसके साथ लग सकती है varun sood की जोड़ी बेस्ट। वैसे हम सब जानते हैं और आप भी जानते हैं कि बेनाफ्शा इस चैप्टर से आउट हो चुकी है और कहीं ना कहीं चेतना भी आउट हो चुकी है, लेकिन फिर भी हम आ, बात करेंगे किस तरीके से varun sood के साथ कौन ज़्यादा जच सकता है, या यूँ कहें कि किसके साथ बॉन्डिंग अच्छी लग सकती है, किसके साथ varun sood ज़्यादा क्यूट लगते हैं, अच्छे लगते हैं। लेकिन जैसे कि हम देख ही रहे हैं, कमेंट्स हमें मिलते हैं कि वरुण के साथ कोई लग सकता है क्यूट रोमांटिक तो वो है one and only very beautiful Divya Agarwal. लेकिन वही अगर हम बात करें varun sood की पहली गर्लफ्रेंड यानी कि खबरों के मुताबिक पहली कह सकते हैं Benafsha Soonawalla. हालांकि इनकी लव स्टोरी इतनी ज़्यादा नहीं पता चली है कि क्या कैसे क्या है, लेकिन आ, अगर देखा जाए तो varun sood और बेनाफ्शा की जो लव स्टोरी रही वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रही, क्योंकि रोडीज़ के ही दोनों आ, कह सकते हैं कंटेस्टेंट थे। आ, जहां varun sood रोडीज़ में नजर आए थे तो वहीं बेनाफ्शा भी रोडीज़ में गई थी, लेकिन बेनाफ्शा स्प्लिट्सविला में नहीं गई, लेकिन varun sood स्प्लिट्सविला में भी गए थे। कहीं ना कहीं वरुण का नाम बेनाफ्शा, मार्टिना, chetna pande और अब divya agarwal, तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि वरुण की जो फीलिंग्स हैं वो चेंज होती रही, लेकिन आ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो सिचुएशन पे डिपेंड करता है, क्योंकि एक शो में आप मिले, मार्टिना से मुलाकात हुई, लेकिन सबको पता था मार्टिना का बाहर बॉयफ्रेंड है और कहीं ना कहीं वरुण की भी गर्लफ्रेंड Benafsha Soonawalla तब थी, लेकिन इस सब चीज़ पे होता है क्वेश्चन मार्क रहता है। अगर आप इस शो में जा रहे हैं तो आपको थोड़ा बहुत रिसर्च करना होता है कि आखिर बाहर तो इनका कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं है, लेकिन शो के दौरान ये सारी चीज़ें अक्सर ही देखने को मिलती हैं। तभी लोग जो होते हैं, जो व्यूअर्स होते हैं, वो आ, कहते हैं कि रियलिटी शोज कहीं ना कहीं फेक भी होते हैं, स्क्रिप्टेड होते हैं, क्योंकि <coughs> जिस तरीके से एक शो में आ, कह सकते हैं बॉन्ड बनता हुआ नजर आता है, वो बाहर आकर टूटता बहुत ही ईजी है। ठीक वैसे ही वरुण की मुलाकात मार्टिना से हुई थी, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ शो के दौरान उनका प्यार देखने को मिला, बाहर आके ऐसा कुछ भी नहीं था, क्योंकि मार्टिना के भी बॉयफ्रेंड बाहर थे और varun sood और बेनाफ्शा भी तब साथ में ही थे। तो उसके बाद अगर देखा जाए तो बेनाफ्शा और varun sood की जो बॉन्डिंग, जो केमिस्ट्री सोशल मीडिया पर देखी गई है वो बहुत ही क्यूट है। जी हाँ, एक साथ एंजॉय करना और प्यार करना ये बहुत ही आ, कह सकते हैं छोटी बात नहीं है, बड़ी बात होती है। किसी के साथ काफ़ी लंबे समय से रहना वो बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक लगता है। और अगर देखा जाए तो वरुण ने एस ऑफ स्पेस में ये भी कहा था कि जो बेनाफ्शा थी वो उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट थी और वो उनके बिना जी नहीं सकते थे, वो बहुत ही ज़्यादा उनके लिए इम्पोर्टेंट पर्सन थी और बहुत प्यार करते थे उनसे। लेकिन जब वरुण ने बोला और शो के दौरान भी ऐसा बात सामने आई कि बेनाफ्शा ने उन्हें चीट किया है और varun sood उन पर बिल्कुल बिलीव नहीं करते और दोनों अब अलग हो चुके हैं। <coughs> लेकिन जिस तरीके से वरुण और बेनाफ्शा अलग हुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं एक ऐसी स्टोरी है जिसमें गर्लफ्रेंड जो है वो चीट करती है, लेकिन कहीं ना कहीं वरुण ने इन सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से हैंडल किया है और बेनाफ्शा भी बहुत ही खूबसूरत तरीके से इससे बाहर निकल कर आई है। काफ़ी इंजॉय करती रहती है वो, आए दिन प्रियांक शर्मा के साथ मस्ती करती हुई नजर आती हैं। कहीं ना कहीं ये साफ साफ दिख रहा है कि लोग अपने अपने कह सकते हैं वे में निकल जाते हैं। चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं और दूसरा अगर हम बात करें तो chetna pande. जी हाँ, chetna pande के साथ भी एक अलग ही एंगल हमें सभी को देखने को मिला शो के दौरान, एस ऑफ स्पेस में ही देखने को मिला हम सभी को कि किस तरीके से chetna pande और varun sood के बीच में एक अलग ही बॉन्डिंग देखने को मिली। हालांकि वरुण ने क्लियरिफाई किया है कि वो दिव्या से डिस्ट्रैक्शन पाना चाहते थे, उनसे दूर रहना चाहते थे, उन्हें भूलना चाहते थे, इस वजह से वो chetna pande के करीब जा रहे थे। लेकिन कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों पे डाउट आता है कि क्या सिर्फ आप Divya Agarwal को इग्नोर कर रहे थे, अपनी फीलिंग्स को इग्नोर कर रहे थे, या फिर आप chetna pande के साथ भी कोई एंगल निकालना चाहते थे, या फिर आपको सच में chetna pande की तरफ जो है अट्रैक्शन या यूँ कहें प्यार होने लगा था। क्योंकि जो जो चीज़ें उन्होंने Divya Agarwal के साथ करी, डांस किया, कुछ भी कर रहे थे, वो सारी चीज़ें chetna pande के साथ करते हुए नजर आए, जो कि दिव्या ने क्लैरिफाई किया, सामने बोला कि तुम ये सब चीज़ें क्यों कर रहे हो। और कई बार तो इस चीज़ हमें देखने को मिली, जैसे प्रपोज की बात करें, कुछ कुछ होता स्टाइल तीन औरतों के साथ में झुकता है, वो सारी चीज़ें जो थी एक टास्क के दौरान थी, ये वरुण ने कहा, <coughs> जो कि काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा व्यूअर्स को कंफ्यूजिंग लगा। तो कहीं ना कहीं इससे साफ जाहिर होता है कि वरुण अपनी फीलिंग को लेकर कंफ्यूज थे, लेकिन हाल ही में खबरें सामने आ गई कि वरुण ने फाइनली Divya Agarwal को अपने प्यार की बात कही और फीलिंग का इजहार किया, जो कि काफ़ी बड़ी बात होती है। <coughs> बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं कि फैंस जो हैं जानना चाहते हैं अपने फेवरेट के थ्रू कि आखिर कौन किसके साथ है, कौन कैसा है। लेकिन अगर यहाँ देखा जाए तो <clears throat> Benafsha, Divya और chetna pande तीनों अपनी अपनी जगहों पे ठीक थी, लेकिन कहीं ना कहीं इसलिए से हम बेनाफ्शा को अबाउट कर देते हैं क्योंकि वरुण ने फाइनली बेनाफ्शा से हट चुके हैं, अलग हो चुके हैं, काफ़ी टाइम भी हो गया उसको। तो वहीं अगर हम देखा जाए तो बहुत सारे लोग हमें कमेंट्स करते हैं कि क्यूटेस्ट जोड़ी है वरुण दिव्या और दोनों को बहुत प्यार करते हैं। और किसी ने ये भी कमेंट किया है कि अच्छा हुआ दिव्या एंड प्रियंका ब्रेकअप हो गया क्योंकि वरुण और दिव्या की जोड़ी बेस्ट है, वोट फॉर दिव्या। <clears throat> बेस्ट जोड़ी, प्लीज दिव्या को विनर बनाए। कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि Divya Agarwal के फैंस जो हैं बहुत ज़्यादा उन्हें सपोर्ट करते हैं, प्यार करते हैं। वो इसलिए भी क्योंकि कहीं ना कहीं लोग सिंपथाइज भी होते हैं कि प्रियांक शर्मा ने उनके साथ ऐसा किया, लेकिन कहीं ना कहीं एक बहुत ही खूबसूरत इंसानियत जो होती है वो Divya Agarwal में दिखती है, कितना वो केयर करती है, कितना वो प्यार करती है सबको। बेस्ट कपल, दोनों शादी कर लो। आ, बहुत सारे लोग हमें ये भी कमेंट्स करके भेजते हैं कि प्लीज़ वरुण एंड दिव्या शादी कर लो, love you Divya and Varun. शादी तक बात पहुंच गई है। वेल, शादी का अगर इजहार देखा जाए तो वरुण ने आ, हार भी पहनाया था, माला पहनाई थी और शादी के लिए प्रपोज भी किया था, जो कहीं ना कहीं बहुत ही स्वीट जेस्चर था towards Divya Agarwal. Varun Divya is the best ever, cute जोड़ी, बेस्ट जोड़ी और बहुत ही प्यार भरा कह सकते हैं ये लम्हा चल रहा है। और हम चाहते हैं कि ये लम्हा सिर्फ और सिर्फ शो में ना रहे बल्कि बाहर आकर भी इन दोनों की जोड़ी देखने को मिले, क्योंकि अक्सर ही ये देखने को मिलता है कि रियलिटी शोज में कपल्स बन जाते हैं, दोस्ती हो जाती है, लेकिन दोस्ती चलो टिक जाती है, बाहर देख जाती है, हमें मिल जाती है देखने को, लेकिन कहीं ना कहीं वो प्यार खो जाता है, नहीं देखने को मिलता है, जो बहुत ज़्यादा सैड होता है। क्योंकि जिस तरीके से अभी देखिए फैंस ने आप सभी ने कमेंट्स करे हैं तो कहीं ना कहीं जो व्यूवर्स हैं वो एक अटैचमेंट कर लेते हैं कपल से, लेकिन जब भी वो कपल बाहर आने के बाद जो है अलग हो जाता है, जो बहुत सैड फील होता है। हम लेकिन यही चाहते हैं कि दिव्या और वरुण अलग ना हो, क्योंकि आ, इनकी जो स्टोरी है वो कहीं ना कहीं बहुत मैचअप है। पास्ट में दोनों के साथ बहुत कुछ हुआ है, लेकिन उसे भूल कर प्रेजेंट में जीना, फ्यूचर के लिए सोचना कोई आ, कह सकते हैं बहुत अच्छी बात है, छोटी बात नहीं है। और रही बात दिव्या और वरुण के शो में जिस तरीके से वो कर रहे हैं वो बहुत ही बेहतरीन है। हालांकि लड़ाई होते हुए कई बार नजर आती है, जो कि हर प्यार में होता है, लेकिन अगर दिव्या भी वो अपने प्यार का इजहार कर दे शो के ख़त्म होने तक तो फैंस को बहुत ज़्यादा खुशी होने वाली है। और हर कोई इंतज़ार कर रहा है कि किस तरीके से दिव्या अपने दिल की बात कहती हैं, कब वो अपने थ्री मैजिकल वर्ड्स कहती हैं varun sood को। वो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है कि किस तरीके से दिव्या कन्फेस करेंगे अपनी फीलिंग्स, लेकिन कब करेंगे ये भी देखने लायक होगा।
तो चेतना, दिव्या, मार्टिना और Divya Agarwal, अगर बात करी जाए चारों में से तो मार्टिना तो चलो बहुत ही आ, अलग हो गया है मैटर, बहुत क्लोज हो चुका है। बेनाफ्शा भी वरुण की ज़िंदगी से आउट हो चुके हैं। तो वही Chetna Chetna is a very mature girl और जिस तरीके से उन्होंने शो शो में दिख रही हैं, बहुत ही खूबसूरत एक्ट्रेस है वो, बहुत ही कह सकते हैं बहुत ही मैच्योरली हैंडल करती है हर चीज़ को। और उन्हें भी पता है कि वरुण और दिव्या एक बहुत ही अच्छे दोस्त और साथ ही साथ कहीं ना कहीं प्यार भी है दोनों के बीच में, इसलिए उन्होंने बहुत ही खूबसूरत तरीके से सब चीज़ हैंडल करी है। और कहीं ना कहीं वो भी बहुत आ, मानते हैं वरुण को और दिव्या को भी साथ ही साथ। हालांकि लड़ाइयाँ होती हैं लेकिन आ, चेतना बहुत ही आ, कह सकते हैं खूबसूरत तरीके से खेल रही हैं। और अगर देखा जाए तो दिव्या और वरुण की जोड़ी जो है बेस्ट लगती है। जी हाँ, और दिव्या और वरुण की जोड़ी की बात करें तो बहुत ही क्यूट रोमांटिक जोड़ी है और दोनों को साथ में देखना चाहेंगे फिर से। इस शो के ख़त्म होने के बाद जो फैंस हैं वो बहुत ही मिस करने वाले हैं इनकी केमिस्ट्री, इनकी लड़ाई, इनकी बॉन्डिंग। लेकिन नेक्स्ट अगर देखा जाए, अगर बाहर आने के बाद इनकी बॉन्डिंग इतनी स्पेशल रहती है, इनका रिलेशनशिप और आगे बढ़ता है, तो किसी नए शो में देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत मज़ेदार होने वाला है। लेकिन फिलहाल तो लग रहा है कि दिव्या को एस ऑफ स्पेस का विनर बनाना चाहते हैं सभी उनके फैंस, और साथ साथ वरुण के फैंस भी कुछ कम नहीं है, वो भी हमें ढेर सारे कमेंट्स भेजते हैं कि वरुण बहुत ही स्मार्ट हैं, बहुत अच्छे हैं, उन्हें भी विनर होना चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं विनर एक ही होगा। ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि कौन किसका दिल जीतता है और कौन शो को जीतता है। फिलहाल तो साफ साफ जाहिर हो रहा है कि दिव्या जो है वो वरुण के लिए बहुत ही परफेक्ट है, बहुत ही कह सकते हैं खूबसूरत तो दिव्या है ही, साथ साथ बहुत समझदारी के साथ गेम खेलती हुई नजर आ रही हैं। उनका केयरिंग नेचर दिखता है टुवर्ड्स varun sood. लेकिन अभी आप सभी को लड़ाई भी देखने को मिल सकती है जो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। लेकिन इन सभी के बाद अगर कोई क्यूट है, कोई जोड़ी बहुत खूबसूरत लग रही है इन दिनों, तो वो लग रही है वरुण और दिव्या की। वरुण और दिव्या की जोड़ी लग रही है सबसे ज़्यादा क्यूट और वरुण भी लगते हैं दिव्या के साथ सबसे ज़्यादा क्यूट। लेकिन आगे देखने वाला होगा कि आखिर शो के बाद कौन किसके साथ ज़्यादा देर तक टिकता है। लेकिन आज के लिए बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे ऐसी खास प्रोग्राम के साथ। लेकिन हमारे इस वीडियो को ज़रूर आप लाइक एंड शेयर करिएगा।